प्यारे बच्चों को नमस्कार। आज हम लोग रियल और मॉडल वाले जो मॉलिक्यूल्स हैं उनकी बात करेंगे और रियल और मॉडल के जो मॉलिक्यूल्स हैं उसमें कौन-कौन से मॉलिक्यूल है, सबसे पहले हम इस समय बात कर रहे हैं H2O molecule की। इस पे एंगल आपको दिखाई दे रहा होगा 109.5 डिग्री। अगर हम इसका लोन पेयर लगाना चाहें तो लोन पेयर ऊपर दिखा सकते हैं, दिख रहा है आपको ये लोन पेयर है और रिमेनिंग मॉलिक्यूल इस तरीके से। नंबर टू पे आ जाइए, हम लोग CO2 molecule को देखें। CO2 molecule में 180 डिग्री का एंगल होता है और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की ज्योमेट्री भी आपको दिखा सकता हूं और ये पूरी कंडीशन आपको दिखाई दे रही है। अगर रियल स्ट्रक्चर देखोगे तो आपको इस तरीके का दिखाई देगा, ये CO2 है। अगर लोन पेयर देखना चाहें तो लोन पेयर भी हम दिखा सकते हैं, हालांकि इस पर लोन पेयर नहीं बचा हुआ है। इसके बाद आ जाते हैं SO2 molecule पर। SO2 molecule पर आपको ज्योमेट्री इस प्रकार से दिखाई देगी। और फिर आ जाते हैं इसी तरीके से XeF2 molecule, बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल। देखिए लोन पेयर इस तरीके से अरेंज रहते हैं, लोन पेयर इस तरीके से अरेंज रहते हैं इसके ऊपर XeF2 के ऊपर। इसके बाद बोरॉन ट्राइफ्लोराइड एंगल भी आपको दिखाई दे रहा है, एंगल दिखा सकते हैं। बोरॉन के बाद सी सी एल एफ थ्री यानी कि सी एल एफ थ्री पर अगर लोन पेयर देखना चाहें तो ये हमारे पास लोन पेयर दिखाई दे रहे हैं, ये लोन पेयर देख सकते हो आप लोग। बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल है, ये अमोनिया का मॉलिक्यूल है, आप इसे दिखा सकते हो, घुमा करके भी दिखा सकते हो इस तरीके से मॉलिक्यूल को। बॉन्ड एंगल दिखाना चाहो बॉन्ड एंगल, और अदरवाइज इस तरीके का मॉलिक्यूल होता है अमोनिया का। ठीक, वाटर का मॉलिक्यूल आ गया। हम लोग अमोनिया के मॉलिक्यूल को देखें, ये अमोनिया का मॉलिक्यूल दिखाई दे रहा है, इस पर लोन पर हटा दीजिए, एंगल इस तरीके से दिखाई देगा। आगे कंटिन्यू कर लेते हैं मीथेन के मॉलिक्यूल पर, 109.5 डिग्री लोन पर कोई है नहीं इसके ऊपर, ठीक है, दिख रहा है आपको। इसके बाद एस एफ आपको फोर, एस एफ फोर भी देख सकते हो, ठीक है, एक लोन पेयर यहां पर दिखाई दे रहा है, ये वाला लोन पेयर है। इसके बाद चले आइए एक्स सी एफ फोर, चारों तरफ से मॉलिक्यूल को देख सकते हो, लोन पेयर ऊपर नीचे है, बिल्कुल आपको साफ मॉलिक्यूल दिखाई देगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप देख सकते हैं। PCl5 molecule इस तरीके से होगा, लोन पेयर इस पर कोई भी नहीं दिखाई दे रहा है। और यह है BrF5, BrF5 का मॉलिक्यूल लोन पेयर यहां पर भी दिखाई दे रहा है, एक लोन पेयर, ये ऊपर जो लोन पेयर है ब्लिंक कर रहा है, ये लोन पेयर है। इसके बाद आ जाते हैं एस एफ सिक्स पर, तो एस एफ सिक्स पर भी आपको कोई लोन पेयर नहीं दिख रहा है, लेकिन मॉलिक्यूल आपको प्रॉपर तरीके से दिखाई दे रहा है। इसको हम घुमा करके ऐसे करके देख सकते हैं, मॉलिक्यूल को जिस तरीके से चाहे रोटेट कर लें, हमें एंगल ऑटोमेटिकली वही 90 रहेगा। इस वाले को इधर घुमा करके देख लीजिए, तब भी हमारा 90 डिग्री का एंगल रहे। ऐसे दिखाना चाहे बिल्कुल साफ मॉलिक्यूल आपको दिखेगा। हर मॉलिक्यूल को आप टर्न करके दिखा सकते हो, इसको हम इधर लाएं, ठीक है, इसको इधर ला करके ऐसे दिखा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मॉलिक्यूल आपको बेंड कर दीजिए तब भी आपका स्ट्रेट फॉरवर्ड बिल्कुल स्ट्रेट लाइन मॉलिक्यूल हो जाएगा। एक्स सी एफ टू के मॉलिक्यूल को ऐसे घुमाइए आप, बिल्कुल लोन पर आपको क्लियर दिखेगा, क्रिस्टल क्लियर आपको दिखेगा ये लोन पेयर।
ऐसे देख सकते हो आप। सबसे बेटर तरीका है कि ये इस तरीके से देखा जाए मॉलिक्यूल को। इसी तरीके से अमोनिया के मॉलिक्यूल का लोन पेयर भी दिख सकता है आपको। ये लोन पेयर, ये एंगल, सबसे बेटर तरीका यही है शो करने का। देखिए सब दिख रहा है आपको। यहाँ पर लोन पेयर थोड़ा सा ऐसे कर दो, बिल्कुल क्लियर लोन पेयर आपको दिखेगा। तो मॉलिक्यूल बनाइए, समझिए ये मीथेन का मॉलिक्यूल, देखिए ऐसे करके आप देखिए मीथेन के मॉलिक्यूल को आपको फुल टेट्राहेड्रल दिखाई दे रहा है, 109.5 डिग्री का मॉलिक्यूल। ऐसे करके आइए, ये ठीक है, दिख जाएगा ना। फिर आगे कंटिन्यू कर लेते हैं। BrF5 के पास ये लोन पेयर दिख रहा है, इस लोन।